इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियो सब से पहले देखने के लिए अलवर, दौसा, सवाई, माधोपूर, बारा, कोटा, जैपूर, करोली, बाडमेर, पाली और जालोर में भारी बारिश हो सकती है कोटा में सुमवार तड़के सुबह 11 बजे तक भारी बारिश का एक दौर भी हो चुका है कोटा में हुई मुसलाधार बारिश के कारण चंबल के कैश्मेंट एरिया में पानी की काफी आवक हुई इसके चलते कोटा बेराज डेम के दो गेट तीन तीन फिट खोल कर 7344 क्यू से पानी की निकासी भी की गई सावन के तीसरे सुमवार को कोटा शहर में तड़के ही बारिश की जड़ी लग गई और सुबह करीब साड़े पांच बजे के बार बादल लगातार जूम कर बरसने लगे इस बीच तेज मुसलधार बारिश होने की कारण शहर के कई निचले हिस्से में नाले उफान पर आ गए और रास्तों में 1-2 फिट पानी भर गया तेज बारिश के कारण कामकाज पर निकलने वाले लोगों को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ा है ताथेड के पास मारवाडा चो की नाला उफान पर आने से कोटा बीना रेल मार्क पर बने अंडर पास में भी पानी भर गया और कोटा से शोपूर स्टेट हाईवे नंबर सतर ठप हो चुका है सुबह साड़े पांच बजे से लेकर साड़े आठ बजे तक शहर में करीब 18.5 mm बारिश दर्च की जा चुकी है उसके बाद भी बारिश का दौर चलता रहा और मौसम विभाग के अमसार कोटा शहर में पिछले 24 गंटों में 23.9 mm बारिश दर्च की गई इस खबर में अभी के लिए बस इतना ही वीडियो को लाइक करे और अपने दोस्तों के साथ वाटसअप पेस्बूक पर शेयर जरू करे जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले बेल आइकन को दबान ना भूले ताकि आपको मिल सके हमारे हर लेटिस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले धन्यवाद